एक हरे भरे जंगल में, जहाँ ऊंचे ऊंचे पेड़ एक प्राकृतिक भूल भुलैया की तरह आपस में गुंथे हुए थे, Leo नाम का एक बहादुर छोटा लड़का रहता था। Leo साहसी था और उसे अपने आसपास की दुनिया के बारे में एक अतृप्त जिज्ञासा थी। एक दिन, जंगल की गहराई में खोज करते समय, Leo की नज़र एक साफ स्थान पर पड़ी जहाँ एक शानदार शेर पड़ा था, घायल और कमजोर। शेर का सुनहरा फर ढलती धूप में चमक रहा था और उसकी आंखों में ताकत और भेद्यता का मिश्रण था। Leo का दयालु हृदय उस भव्य प्राणी को पीड़ित होते देखना सहन नहीं कर सका। वह सावधानी से, केवल अपनी मासूमियत और दयालुता से लैस होकर आया। धैर्य और देखभाल के साथ, Leo ने शेर के घावों की देखभाल की और दिन-ब-दिन उसका विश्वास अर्जित किया। जैसे-जैसे उनका बंधन बढ़ता गया, Leo ने शेर का नाम Simba रखा, एक कहानी के बाद जो उसकी दादी ने उसे सुनाई थी। वे साथ-साथ जंगल में घूमते रहे और एक अटूट दोस्ती कायम कर ली। Leo का साहस और Simba की ताकत एक दूसरे के पूरक थे, जिससे वे एक अजेय टीम बन गई। लड़के और शेर की जोड़ी की बात पूरे जंगल में फैल गई, जिससे जानवरों में भय और प्रशंसा पैदा हो गई। Leo ने Simba को दोस्ती और विश्वास के बारे में सिखाया, और Simba ने Leo को प्रकृति की जंगली सुंदरता और लचीलेपन के बारे में सिखाया। उनकी कहानी एक किंवदंती बन गई, जो पीढ़ी दर पीढ़ी चली गई, एक छोटे लड़के और शेर के बीच असाधारण संबंध का प्रमाण। और उस जंगल में उनकी विरासत जीवित रही, यह याद दिलाती है कि सबसे अप्रत्याशित दोस्ती भी दुनिया को उल्लेखनीय तरीकों से बदल सकती है।